हेलो स्टूडेंट्स, तो देखो बेटा अभी हमने कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए, अब उसके बाद हम आगे चलते हैं, आगे इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो देखो अब हम बात करने वाले हैं बेटा परिरक्षण प्रभाव। बेटा ये जो क्लास है हमारी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत ही बेटा इसको बहुत ध्यान से पढ़ना है, आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है इस क्लास को, आपको कंटिन्यू देखना है। तो देखो ध्यान से, अब हम बात कर रहे हैं बेटा परिरक्षण प्रभाव। बेटा जनरली बच्चों को इसमें बहुत दिक्कत आती है, परिरक्षण प्रभाव बोलते हैं इसको, या फिर आवरण प्रभाव, और करके लिख लो आप यहाँ पर आवरण प्रभाव। देखो अभी हम ये डिस्कस करेंगे और इसके जस्ट बाद हम बात करेंगे बेटा प्रभावी नाभिकीय आवेश, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, वो भी हमें आज ही डिस्कस करना है बेटा इस क्लास में। तो सबसे पहला हमारा टारगेट है बेटा परिरक्षण प्रभाव क्या होता है, इसको इंग्लिश में भी देख लेते हैं, इंग्लिश में क्या बोलता है, इंग्लिश में बोलेंगे बेटा इसको shielding effect, S H shielding लिखो आप, S H I E L D I N G, shielding effect. और अब आप बोलो सर आवरण को क्या बोलेंगे, आवरण को बोलते हैं स्क्रीनिंग। ये नाम सुन के बेटा आपको इसका थोड़ा सा मतलब भी समझ में आ रहा होगा, screening effect. तो ये होता है बेटा परिरक्षण प्रभाव। इसको समझते परिरक्षण क्या होता है। देखो इसका जो नाम है बेटा परिरक्षण, उससे भी हमें पता लगता है अगर हिंदी में बात करें। परिरक्षण से यहाँ पर मतलब आपको रखना है प्रतिकर्षण। आपने आकर्षण प्रतिकर्षण नाम सुना होगा, वैसे यहाँ पर प्रतिकर्षण की बात करने वाले हम। और फिर आ रहा है यहाँ पर आवरण या स्क्रीनिंग, मतलब यहाँ पर किसने कुछ ना कुछ हम एक स्क्रीन की बात करने वाले, पर्दे की बात करने वाले हैं। तो देखो समझते बेटा screening effect क्या होता है। देखो किसी भी परमाणु के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस के आसपास बेटा ऐसे इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, ये कोष होते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, आपको पता है इनमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जैसे बेटा यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन है, फिर इसमें कितने इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं बेटा, आठ इलेक्ट्रॉन, ऐसे इलेक्ट्रॉन होते हैं इनके अंदर। वैसे यहाँ भी क्या बेटा इनमें इलेक्ट्रॉन्स। और ये है बेटा आपका बाह्यतम कोश, सबसे लास्ट वाला कोश है, ठीक है। आप सभी को पता है बेटा इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है, तो ये बना नहीं रहा मैं, आपको अच्छे से पता होगा इलेक्ट्रॉन पे क्या होता है, नेगेटिव चार्ज। अब देखो किसी भी परमाणु के अंदर क्या होता है, ये जो बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन है, समझ रहे हो, बाह्यतम कोश, बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को जो नाभिक है वो क्या करता है, अपनी ओर आकर्षित करता है। किसी भी परमाणु के अंदर जो नाभिक होता है, नाभिक क्या करेगा बेटा, बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचेगा। क्यों? क्योंकि इस पे पॉजिटिव चार्ज है और इस पे नेगेटिव चार्ज है। तो जब आप इसको लैंग्वेज फॉर्म में भी लिख सकते हो, चाहो तो आप साथ के साथ लिखते भी जाओ या पहले समझ लेते इसको एक बार, फिर नोट करना होगा ना। तो ये न्यूक्लियस क्या करेगा, नाभिक क्या करेगा बेटा, इस इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच रहा होगा। लेकिन आप देख पा रहे हो बेटा इससे पहले भी यहाँ इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, इससे जस्ट पहले वाले सेल में आंतरिक कोश, जिसको हम बोलेंगे आंतरिक कोश के इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन पे इस पे भी क्या है नेगेटिव चार्ज, यहाँ भी क्या है नेगेटिव चार्ज, समान चार्ज के बीच में क्या होता है प्रतिकर्षण होता है। तो बेटा ये नाभिक इसको अपनी ओर खींच रहा है, ये इलेक्ट्रॉन वापस इसको क्या कर रहे हैं बाहर की ओर धकेल रहे हैं, बाहर की ओर धक्का लगा रहे हैं, प्रतिकर्षण कर रहे हैं। बेटा ये जो बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनों को आंतरिक कोश के इलेक्ट्रॉनों के द्वारा प्रतिकर्षण करना, इसी को हम बोलते हैं बेटा परिरक्षण प्रभाव। ये जो प्रक्रिया होती है, प्रोसेस होता है, इसी को हम बोलते हैं परिरक्षण प्रभाव। मतलब जो बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस की ओर जाना चाह रहा है, उसको ये इलेक्ट्रॉन क्या करे बेटा, धक्का लगा रहे हैं बाहर की ओर, क्योंकि दोनों के ऊपर क्या है सेम चार्ज है। तो इसको आप सिंपल भाषा में लिखो, किसी भी परमाणु के अंदर बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनों को, या किसी भी परमाणु के अंदर बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन नाभिक की ओर आकर्षित होते हैं, ठीक है, बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन नाभिक की ओर आकर्षित होते हैं, ठीक है, दोनों पे अपोजिट चार्ज इसलिए आकर्षित होते हैं। परंतु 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 आंतरिक कोश के इलेक्ट्रॉन, परंतु आंतरिक कोश के इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को, परंतु आंतरिक कोश के इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनों को बाहर की ओर, बाहर की ओर प्रतिकर्षित करते हैं। परंतु आंतरिक कोश के इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनों को बाहर की ओर प्रतिकर्षित करते हैं। इसी प्रक्रिया को, ये जो प्रतिकर्षण करने की प्रक्रिया है, इसी प्रक्रिया को परिरक्षण प्रभाव कहते हैं। देखो अपनी आसान भाषा में लिखो बेटा, बहुत सिंपल सी बात है, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। आपने भी देखा होगा बेटा, जब आप कहीं भीड़ में खड़े हो और भीड़ में आपको थोड़ा सा आगे बढ़ना है तो आपके आगे वाला इंसान आपको फिर पीछे की ओर धक्का लगाता ना, बिल्कुल उसी तरीके से हो रहा है। अगर आपके आगे बेटा बहुत ज्यादा पब्लिक है तो आप आगे जा ही नहीं पाओगे, वो आपको धक्का लगाएंगे, फिर आप पीछे आ जाओगे और आपको आगे जाना है, कैसे जाओगे आप? तो बिल्कुल वैसे हो रहा है बेटा, ये इलेक्ट्रॉन है, इसको ये अपनी ओर खींच रहा है, क्यों? क्योंकि बेटा यहाँ पॉजिटिव चार्ज है ना, जितने भी प्रोटॉन है पूरे प्रोटॉन का चार्ज बेटा यही है। तो ये नाभिक क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचता रहता है। तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचना चाह रहा है, लेकिन आंतरिक कोश के इलेक्ट्रॉन पे भी बेटा वही चार्ज है, समान चार्ज है, तो वो उसको क्या कर रहे हैं, बाहर की ओर प्रतिकर्षित कर रहे हैं। अब बात ये तो हमने समझ लिया कि परिरक्षण प्रभाव क्या होता है, लेकिन बात ये आती है कि किन किन बातों पर डिपेंड करता है। तो आप मुझे ये बताओ, अगर आंतरिक कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ती है, मैं आपसे क्या बोल रहा हूं, यदि आंतरिक कोश में, आंतरिक कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाए तब क्या होगा बताओ? तब परिरक्षण प्रभाव क्या होगा, ज्यादा होगा या कम होगा? बढ़ने को बेटा हम ऐसे एरो लगा रहे हैं, ठीक है ना, समझ जाओगे आप। अगर आंतरिक कोश में इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती है तो बताओ, इसको देखो शॉर्ट में मैं यहाँ शॉर्टकट लिख रहा हूं बेटा, इसको बोल रहे हैं एस ई, एस ई का मतलब आप समझ जाओगे ना, screening effect या शील्डिंग इफेक्ट, दोनों वही है, सेम है ना। तो अगर बेटा यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ती है तो प्रतिकर्षण ज्यादा होगा नहीं होगा या नहीं होगा? इसका मतलब आपका जो शील्डिंग इफेक्ट है बेटा वो बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा बताओ। तो पहली बात आपको समझ में आ रही है। इसके बाद दूसरी बात हम बात करते हैं कक्षकों के ऊपर भी डिपेंड, कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या के ऊपर भी डिपेंड करेगा। आपको पता है बेटा जो पहला कोष होता है ओनली उसमें क्या होता है, एस कोष होता है, एस उपकोष बोलते हैं इसको अपना, ऑर्बिटल एस उपकोष। अब सेकंड कोष के अंदर एस और पी भी आता है, थर्ड में एस पी डी भी आ जाएगा, समझ रहे हो आप। तो बेटा इनमें जो इलेक्ट्रॉन होंगे उनके ऊपर भी डिपेंड करेगा। अगर एस कोष की इलेक्ट्रॉन है और अगर पी कोष की इलेक्ट्रॉन है और डी कोष की इलेक्ट्रॉन है और है एफ कोष की इलेक्ट्रॉन, तो बेटा इनमें सबसे ज्यादा जो प्रतिकर्षण होता है वो होता है एस। मतलब ऐसा है कि जो आपके एस कोष के इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा कभी भी बाहर के इलेक्ट्रॉन को अंदर नहीं आने देंगे, ये उनको बहुत अच्छे से रोक लेंगे। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा है सर ऐसा क्यों क्यों होता है? देखो जो एस कोष होता है, यहाँ लिख भी लो आप, एस कोष क्या होता है, नाभिक के सबसे ज्यादा निकट होता है, नाभिक के बिल्कुल पास होता है, मतलब नाभिक को ये कवर करके रखता है, बिल्कुल नाभिक के जस्ट पास में खड़ा है, ठीक है ना, नाभिक के सबसे ज्यादा निकट, ये नाभिक के ज्यादा निकट लिख लो आप ना, ज्यादा पास या निकट, ये बिल्कुल पास होता है। तो ये क्या करता है बेटा, नाभिक को ज्यादा अच्छे से कवर करके रखता है, और नाभिक तो बेटा इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचना चाह रहा है, लेकिन ये उसको अच्छे से खींचने नहीं दे रहा है बेटा, ठीक है ना। मतलब ये क्या करता है, नाभिक को ज्यादा अच्छे से आवरण बोल दो या हिंदी में बोल दो उसको सील्ड, अच्छे से कवर करके। सील्ड तो बेटा आप सभी देखते हो, आपने वो हॉलीवुड मूवी में देखा होगा, वो तलवार से लड़ते हैं फिर एक हाथ में होता है ना अपने आप को बचाने के लिए, उसको सील्ड बोलते हैं ना। तो बिल्कुल वही तो है बेटा इफेक्ट। जो एस उपकोष होता है वो नाभिक के सबसे पास होता है, तो ये क्या करता है, नाभिक को ज्यादा अच्छे से सील्ड करके रखता है। तो बताओ बेटा वो बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर कैसे खींच पाएगा? तो आपको ध्यान रखना है कि जो screening effect होता है वो सबसे ज्यादा किसका होता है, एस कोश के इलेक्ट्रॉनों का। फिर उसके बाद इसका सबसे कम किसका होता है, सबसे पुअर को हम क्या बोलते हैं बेटा, दुर्लभ, इसका सबसे प्रबल होता है। मतलब एस उपकोष के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं इनका प्रबल क्या होता है बेटा, screening effect. और उसके बाद मतलब ये सबसे ज्यादा स्क्रीन करते हैं, ऐसे पर्दा यहाँ इसको ढक लेंगे पूरा। और जो डी उपकोष होते हैं और एफ होते हैं बेटा, इनका सबसे आ, क्या बोले, दुर्बल, पुअर, पुअर सील्डिंग होती है इनकी, सबसे दुर्बल होती है, दुर्बल screening effect होता है। मतलब ये जो बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉन नाभिक की ओर जाना चाह रहा है उसको ज्यादा, उसको रोक नहीं पाएंगे, क्योंकि बेटा इनकी साइज बहुत बड़ी होती है, बहुत ज्यादा फैले हुए होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन बीच में यहाँ गैप होता है काफी, इलेक्ट्रॉन को नाभिक अपनी ओर खींच सकता है। समझ पा रहे हो आप? आपको देखो एक बात अच्छे से पता होना चाहिए, इंग्लिश में अगर हम बोले इसको स्ट्रॉन्ग सील्डिंग बोलता है। जो एस उपकोष है बेटा इनकी सील्डिंग क्या होती है, स्ट्रॉन्ग होती है। मतलब ये नाभिक को सबसे ज्यादा कवर करके रखते हैं। और जो डी और एफ सबसे पुअर शिल्डिंग किसकी होती है, एफ की होती है। उसके बाद कौन सा आएगा, डी आएगा। तो बेटा ये जो परिरक्षण प्रभाव ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए। परिरक्षण प्रभाव में आपको दिमाग में होना चाहिए कि जो एस उपकोष के इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक को ज्यादा अच्छे से, या फिर इनकी जो शील्डिंग होती है सबसे स्ट्रांग होती है। आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा सर शील्डिंग से होता क्या है। देखो शील्डिंग से क्या होता है, ये न्यूक्लियस क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच रहा है बेटा। अगर बेटा यहाँ पर शील्डिंग पुअर होगी तो ये इसको अपनी ओर खींचेगा, अपनी ओर खींचेगा तो बेटा इस परमाणु की साइज क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। समझ पा रहे हो आप? अगर शील्डिंग बेटा पुअर है तो जो परमाणु की साइज वो कम हो जाती है। और हमें ये पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, एग्जाम में क्वेश्चन आता है परमाणु की साइज कब ज्यादा होती है, कब कम होती है, क्यों होती है, क्या रीजन है, वो सब हमें समझना है। और बेटा वो रीजन समझने के लिए मैं आपको परिरक्षण प्रभाव बता रहा हूँ अभी। पहले हम परिरक्षण प्रभाव की बात करेंगे, फिर इसका एक अपोजिट बिल्कुल विपरीत एक कारक और होता है जिसको बोलेंगे प्रभावी नाभिकीय आवेश। वो उल्टा काम करता है, ये जो कर रहा है बेटा इसका उल्टा होता है, जस्ट अपोजिट। तो पहले आप एक बार इसको समझो, फिर हम बात करते हैं प्रभावी नाभिकीय आवेश। एक बार बेटा इसको ध्यान से देख लो, देखो बहुत ही आसान है, जैसा इसका नाम है वैसा है। आपने अपनी लैंग्वेज में लिख लिया होगा कि किसी भी परमाणु में जो बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन है उनको नाभिक अपनी ओर आकर्षित करता है, परंतु आंतरिक कोश के इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, उसको बाहर की ओर धकेलते हैं या बाहर की ओर प्रतिकर्षित करते हैं। इसी को हम बोलते हैं परिरक्षण प्रभाव। अब बात आती है किस किस पे डिपेंड करता है, तो देखो आंतरिक कोश में बेटा इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ेगी तो बताओ वो इलेक्ट्रॉन को अंदर आने देंगे क्या, उसको तो बहुत मतलब बाहर की ओर धकेलेंगे। जैसे एक क्वेश्चन कर लेता हूं आप, या तो यहाँ पे एक बात, चलो क्वेश्चन अभी हम आगे देखेंगे, डिस्कस करेंगे अभी साथ के साथ, है ना। या चलो एक क्वेश्चन बताऊं मैं आपको, सिंपल सा एक क्वेश्चन देख लो आप यहाँ पर। देखो उदाहरण नंबर एक, ठीक है, मैं आपसे बात कर रहा हूं एल्यूमिनियम की। एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर कितना है, थर्टीन। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप लिख सकते हो one S two two S two कितना है, टू पी सिक्स और थ्री एस टू, और यहाँ पे क्या जाएगा थ्री पी वन आ जाएगा। देखो छह चार दस और तीन तेरह हो गया। अब देखो ध्यान से, अब मैं एक और एलिमेंट्स ले रहा हूँ, दूसरा ध्यान से देखना आप। मैंने लिखा गैलियम, इसका एटॉमिक नंबर कितना है थर्टीन। अब ध्यान से देखो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो रहा है, one S two two S two two P six आ जाएगा, थ्री एस टू आ जाएगा, ठीक है, थ्री एस टू आ जाएगा, थ्री पी सिक्स आएगा, फिर क्या आएगा बेटा फोर एस टू आ जाएगा, और कौन सा है बेटा फोर एस टू के बाद यहाँ आप लिखोगे थ्री डी टेन और फिर आएगा फोर पी वन। ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बन जाएगा, ठीक है। ये तो आपने सीखा होगा, नहीं तो बेटा इसको सीखना अच्छे से, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना। अगर आपको ये लिखना गया तो बेटा वो तत्व की आवर्त आवर्त सारणी में स्थिति हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो देखो ध्यान से बेटा दोनों में क्या अंतर है बेटा। इसका जो सबसे लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन है वो थ्री पी के अंदर है, आप बोलोगे सर यहाँ पे भी तो पी के अंदर आ रहा है, ठीक है, दोनों पी के अंदर इलेक्ट्रॉन है, लेकिन ध्यान से देखो बेटा यहाँ पर थ्री एस के बाद या इसके जस्ट बाद बेटा जो ऑर्बिटल आ रहा है आंतरिक वाला, आंतरिक वाले से एक, एक नंबर कम, वो कौन सा बेटा टू और एस आ रहा है। यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो बेटा फोर पी के बाद जो इससे एक कम वाली सेल होगी आंतरिक सेल, वो कौन सी बेटा डी वाली सेल है या नहीं है बताओ, है ना। डी सेल के अंदर इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं। और अभी मैंने आपको बताया जो आंतरिक सेल के इलेक्ट्रॉन होते हैं वो बाह्यतम सेल के इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, बाहर की ओर धकेलते हैं। और मैंने आपको ये भी बताया कि बेटा इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ जाएगी तो ज्यादा धकेलेंगे। और फिर मैंने आपको एक और तरीका बताया कि अगर डी और एफ के अंदर इलेक्ट्रॉन आता है तो इनकी शील्डिंग पुअर होती है। क्या होती है? पुअर होती है, कम होती है। तो अब आप मुझे बताओ बेटा डी के अंदर इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं ना, इनकी शील्डिंग कम होगी, और यहाँ पर बेटा प्रोटॉन की संख्या कितनी आएगी, वो तो आपको पता है बेटा परमाणु क्रमांक के बराबर होती है। यहाँ पर 31 प्रोटॉन है, मतलब इतने सारे पार्टिकल है जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। यहाँ पर प्रोटॉनों की संख्या कितनी आ रही है बेटा, 13 आ रही है। प्रोटॉनों की संख्या कम है, प्रोटॉनों की संख्या ज्यादा आ रही है। डी उपकोष के अंदर इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, डी उपकोष की शील्डिंग पुअर होती है। क्या समझ रहे हो बेटा इसका मतलब? इसका मतलब आप समझ पा रहे होंगे बेटा यहाँ पर न्यूक्लियस का पावर ज्यादा है और ये जो बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉन है ये ज्यादा पावर से खींच रहा है, और इसके आगे जो आंतरिक कोश है उनमें जो इलेक्ट्रॉन है वो इसको ज्यादा अच्छे से कवर नहीं कर पा रहे, क्योंकि डी सबसेल के अंदर है ना बेटा। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा, यहाँ पर देखो प्रोटॉन भी कम है बेटा, इससे तो बहुत ही कम है। और इससे पहले जो उपकोष आएगा वह एस और पी आएगा बेटा, एस और पी की शील्डिंग इतनी वो बहुत स्ट्रांग होती है। तो अब आप समझ पा रहे हो बेटा यहाँ पर शील्डिंग पुअर है, प्रोटॉन की संख्या बढ़ रही है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ बेटा सिंपली अगर आप समझ गए होंगे तो एल्यूमिनियम और गैलियम में साइज में बड़ा कौन होगा, तो बेटा यहाँ पर आंसर आएगा एल्यूमिनियम। अगर आप इसको बेटा नॉर्मल लॉजिक से करोगे तो आपका आंसर बेटा जस्ट उल्टा आएगा। एक सामान्य जो हमारा कॉन्सेप्ट होता है उसको अगर हम काम में ले तो बेटा आंसर बिल्कुल उल्टा आ जाएगा। तो इसीलिए बेटा हमें ये सीखना जरूरी है। जिस बच्चे ने बेटा ये परिरक्षण प्रभाव या जो अभी हम डिस्कस करेंगे इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज वो नहीं पढ़ा बेटा, वो आवर्त सारणी के क्वेश्चन नहीं कर पाएगा, जिसको हम अपवाद बोलते हैं बेटा। अपवाद, अपवाद को समझने के लिए बेटा ये जो टेबलेट्स जो मैं आपको दे रहा हूँ बेटा, क्या आपको अच्छे से सीखना पड़ेगा इनको किस तरीके से काम में लेनी है। तो बेटा ये होता है हमारा फर्स्ट फैक्टर जो क्या करता है ये एटम की, देखो जब भी परिरक्षण प्रभाव कम हो जाएगा तो एटम की साइज कम हो जाएगी, परिरक्षण प्रभाव बढ़ जाएगा तो फिर एटम की साइज में कमी नहीं आएगी, जितना वास्तविक जो उसकी साइज है वही रहेगी। लेकिन अगर ये बढ़ रहा है तो वास्तविक साइज से परमाणु की साइज कम हो जाएगी, ठीक है ना बेटा। तो अब हम चलते हैं सेकंड फैक्टर की ओर, ये आपको समझ में आ गया होगा। देखो हमारा बेटा नेक्स्ट फैक्टर जो मैंने आपको बताया था अभी नाम, हमें क्या डिस्कस करना है बेटा, उसका नाम है प्रभावी नाभिकीय आवेश। क्या नाम है बेटा? प्रभावी नाभिकीय आवेश, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। ठीक है बेटा, हम बात कर रहे हैं प्रभावी नाभिकीय आवेश, इंग्लिश भी लिख लो आप साथ में। देखो इसके नाम को भी अगर ध्यान से देखो तो बेटा यहाँ से ही पता लगता है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। न्यूक्लियर का मतलब वही न्यूक्लियस का चार्ज, जो अभी हम बात कर रहे थे ना, न्यूक्लियस आंतरिक बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचता है। उसके आगे एक वर्ड आ गया इफेक्टिव। अगर इसको शॉर्टकट बेटा जब भी हम रिप्रेजेंट करें, इसको हम किससे दर्शाएंगे बेटा, इसको शॉर्ट में वैसे लिखेंगे जेड इफेक्टिव। शॉर्टकट ऐसे लिखा रहेगा, जेड का मतलब है न्यूक्लियस की बात चलती है, प्रोटॉन की संख्या मतलब, और ये। तो अब बात यह आती है कि प्रभावी नाभिकीय आवेश होता क्या है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है। तो फिर वापस आप ध्यान से देखो, किसी भी परमाणु के अंदर जो नाभिक होता है उस पर पॉजिटिव चार्ज होता है। जितना भी परमाणु में प्रोटॉन है बेटा, सारे प्रोटॉन एक ही पॉइंट होते हैं, आपने तो पढ़ा है बेटा। न्यूक्लियस क्या होता है, किसी भी परमाणु का केंद्र बिंदु होता है ना, तो सारे प्रोटॉन एक ही जगह होते हैं। और अब आप देखो बेटा, जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन तो बेटा इसके आसपास ऐसे घूमते रहते हैं, आपको पता है, ऐसे घूमते रहते हैं, एक जगह रुकते नहीं, बहुत हाई स्पीड से घूमते हैं। तो मुझे ये बताओ बेटा, ये जो सबसे लास्ट में इलेक्ट्रॉन, ये वाला इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन होगा, मैं मना नहीं कर रहा बेटा, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन है। तो मुझे ये बताओ बेटा, ये जो न्यूक्लियस है, ये इस बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच रहा होगा, नहीं खींच रहा होगा, बताओ मुझे आप। ये जो आपका न्यूक्लियस है बेटा, ये बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच रहा होगा। तो इसका, इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर जितना आकर्षण है उसको हम बोलेंगे न्यूक्लियर चार्ज। समझ रहे हो आप? यहाँ पर जितने भी प्रोटॉन है, उन प्रोटॉन जितना भी पॉजिटिव चार्ज है, उस चार्ज में से बेटा इस इलेक्ट्रॉन को खींचने के लिए कितना काम में आ रहा है, जिसको हम बोलते हैं वास्तविक नाभिकीय आवेश, रियल में कितना काम में ले रहा है। लेकिन अभी हमने एक बात पढ़ी थी बेटा, अभी हम डिस्कस कर रहे थे ना, कि ये जो अंदर के इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये जो अंदर वाले इलेक्ट्रॉन है, ये बताओ ये जितना पावर लगा रहा है बेटा उसका उतना पावर काम में मतलब लगा पाएगा क्या, बताओ वो? जो आंतरिक कोश के इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा, ये क्या करते हैं, इसको बाहर की ओर धकेलते हैं। अभी मैंने आपको बताया स्क्रीनिंग हमने पढ़ा है, अभी आवरण प्रभाव पढ़ा है। ये नाभिक इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच रहे हैं, लेकिन ये क्या कर रहे हैं, इसको वापस बाहर की ओर धकेल रहे हैं। तो बताओ बेटा इससे होगा क्या, इसका जितना पावर बेटा इसके ऊपर लग रहा होगा क्या उतना लगेगा क्या बेटा? इससे एक्चुअली होता क्या है, ये जितना पावर इसके ऊपर लगा रहा है बेटा उससे उसमें कमी आती है और वो कम हो जाता है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन बेटा बाहर की ओर धकेल रहे हैं ना उसको, तो ये जितना चार्ज इसके ऊपर मतलब जितना आकर्षण लगाना चाह रहा है उतना आकर्षण या आकर्षित नहीं कर पाएगा इसको। तो ये इसके आकर्षण में जितनी भी कमी आ रही है उसी को हम बोलते हैं इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। इसको हम जेड इफेक्टिव से रिप्रेजेंट करेंगे। देखो इसको, इसका जो फॉर्मूला होता है आप उसको देख के भी समझ जाओगे।
अगर एक्चुअल में बेटा इसका नाभिकीय आवेश देखे तो ऐसे आएगा Z effective equal to Z, लेकिन मैं यहाँ पर देखो क्या कर रहा हूँ, माइनस सिग्मा लिख रहा हूँ, मतलब कुछ ना कुछ वैल्यू यहाँ पर कम हो रही है। अब कितनी वैल्यू कम हो रही है बेटा, वो कम करने के लिए बेटा ये इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार है आंतरिक कोश वाले। और ये जो यहाँ पर सिग्मा होता है, इस सिग्मा को हम बोलेंगे स्लेटर कांस्टेंट या स्लेटर नियतांक। इसको हम क्या बोलेंगे बेटा, स्लेटर नियतांक। अभी हम इसकी भी बात कर लेंगे बेटा, ये जो कमी आती है इसके बारे में बेटा स्लेटर रूल हम पढ़ेंगे अभी, स्लेटर का नियम ये बताएगा कितनी कमी आएगी। तो पहले तो बेटा आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा हो, सर आपने इसको परिभाषा रूप में तो लिखा है, बताया नहीं, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो हम कैसे बोलेंगे इसको, लैंग्वेज फॉर्म में क्या बोलेंगे? तो आप इसको ऐसे लिखोगे, कैसे लिखोगे आप यहाँ पर, ऐसे लिखोगे आप यहाँ पर, किसी भी परमाणु में, किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में प्रतिकर्षण के कारण, ऐसे लिखो आप, किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन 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 के प्रतिकर्षण के कारण, प्रतिकर्षण के कारण नाभिक का संयोजी कोश इलेक्ट्रॉन पर, नाभिक का संयोजी कोश लिख लो या बाह्यतम कोश जो आपको लगे, बाहरी कोश लिख लो आप ना, किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन, और बेटा इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन का मतलब थोड़ा सा ध्यान रखना है, बाह्यतम कोश और आंतरिक कोश की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है ना, तो वही हम बात कर रहे हैं। किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण के कारण नाभिक का आकर्षण बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन पर, नाभिक का आकर्षण बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन पर जितना होना चाहिए या होना चाहिए, जितना होना चाहिए, नाभिक का आकर्षण बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन पर जितना होना चाहिए उससे कम होता है या उसमें कमी आती है, उससे कम होता है, उससे कम होता है, ठीक है, जितना होना चाहिए उससे कम होता है। और इस कमी के कारण, इस या इस कमी के बाद, इस कमी के बाद नाभिक का बाह्यतम कोश पर जो आकर्षण होगा उसी को हम बोलेंगे प्रभावी नाभिकीय आवेश। इस कमी के कारण या इस कमी के बाद नाभिक का बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन पर, बाहरी बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन पर आकर्षण, उससे हम बोलेंगे effective nuclear charge, Z effective. देखो ध्यान से, अभी मैं आपको क्वेश्चन बताता हूँ इस पे और समझते बेटा ये निकालते कैसे, हम कैसे पता करेंगे कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज आ, कितना कमी आएगी, क्या होगी। तो देखो बेटा इसके लिए हम थोड़ा सा, चलो पहले एक दो क्वेश्चन समझते हैं, बिल्कुल सिंपल तरीके से बताता हूँ पहले मैं आपको, फिर आगे स्लेटर की भी हम बात करेंगे। पहले नॉर्मल निकालना बताता हूँ, तो आप नोट करके पहले एक पॉइंट लिख लो यहाँ पर सिंपल सा।
ताकि कुछ क्वेश्चन तो आप ऐसे आराम से कर लोगे, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा। देखो Z effective is directly proportional, Z inversely proportional E। बताओ ऐसा क्यों लिखा बेटा मैंने? देखो बेटा जेड का मतलब प्रोटॉनों की संख्या, अगर प्रोटॉनों की संख्या बढ़ेगी, देखो इफेक्टिव, आप इसको समझो बेटा, जेड इफेक्टिव का मतलब सिंपल सा है क्या, न्यूक्लियस का बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचना, यही तो है ना बेटा। तो बेटा जब जेड की वैल्यू बढ़ेगी मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन बढ़ेंगे तो बेटा इसका आकर्षण बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज तो बढ़ेगा ना। बात को समझो आप बेटा, जेड इफेक्टिव का मतलब ये एटम की साइज को कम करता है, और जो हमने इससे पहले पढ़ा था परिरक्षण प्रभाव साइज को बढ़ाता है, दोनों एक दूसरे के विपरीत कारक है। तो देखो तभी मैंने यहाँ ऊपर जेड लिखा, नीचे ई को नीचे लिखा मैंने। इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे तो बेटा फिर रिपल्सन बढ़ जाएगा, प्रतिकर्षण बढ़ेगा। तो जैसे मैंने एक क्वेश्चन बोला बेटा आपसे, हमारे पास है H minus H E plus, ठीक है, एल आई प्लस टू और बी प्लस थ्री। आपको क्या करना है बेटा, इनको जेड इफेक्टिव के ऑर्डर में अरेंज करना है। तो बताओ यहाँ पर आंसर क्या होगा। तो आप देख पा रहे हो बेटा ये सभी में समान इलेक्ट्रॉन है, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज या सम इलेक्ट्रॉनिक जाति प्रजाति जो भी आप बोलते हो वो है। यहाँ भी दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे भी दो है, यहाँ पे भी दो, सब में दो इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान, तो हम क्या देखेंगे, परमाणु संख्या देखेंगे। आप देख पा रहे हो बेटा परमाणु संख्या तो बढ़ती जा रही है ना। मैंने आपको क्या बताया कि जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है परमाणु संख्या के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो बताओ आपका आंसर क्या आएगा, बोल सकता हूं मैं बेटा, ये तो आपको फाइंड करना है ना, जेड इफेक्टिव आपको बताना था। वैसे एक और क्वेश्चन देखो आप, जैसे मैंने आपसे बोला O माइनस, ठीक है, O और O प्लस, मतलब एटम सेम है, ऑक्सीजन ले रखा है मैंने, ऑक्सीजन का परमाणु है, यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन है बेटा, नौ इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन है आठ, यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन है सात। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे परमाणु क्रमांक समान है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या चेंज हो रही है। तो मैंने आपको क्या बताया, इलेक्ट्रॉन की संख्या के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो बताओ आंसर क्या जाएगा आपका, इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा मतलब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम। बताओ आपका आंसर क्या आएगा बेटा यहाँ पर, जहां पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबसे कम होगी वहां पर ज्यादा होगा नहीं होगा, तो ये आपका आंसर आ जाएगा बेटा यहाँ पर। तो ये दोनों, ये बात तो आपको समझ में आ गई बेटा, ये तो मैंने एक जनरल तरीका आपको समझा था। कभी भी आपको डायरेक्ट क्वेश्चन करना हो तो आप इस तरीके से कर सकते हो। अगर आइसो इलेक्ट्रॉन की स्पीसीज आ जाए तो आपको परमाणु क्रमांक से करना है, और जब परमाणु क्रमांक समान आ जाए तब हम इलेक्ट्रॉन से आंसर देंगे। तो ये बेटा आप अच्छे से ध्यान रखो, सिंपल बात है बेटा, ये जनरल लॉजिक आपके दिमाग में भी होना चाहिए। तो अब बात आती है कि जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज होता है इसे हम ज्ञात कैसे करते हैं, इसकी गणना कैसे करते हैं। तो देखो इसके लिए चलते हैं बेटा हम आगे, और हमें बेटा ये जो देखो जेड तो सबको पता है, जैसे यहाँ पर जेड की वैल्यू बेटा कितनी आएगी, सब में आठ ही आएगी ना, परमाणु क्रमांक तो आठ ही है, तो जेड तो हमें पता होता है। ये सिग्मा हमें निकालना पड़ेगा। अगर हमें सिग्मा की वैल्यू निकालना आ जाएगा तो हम क्या कर सकते हैं बेटा, प्रभावी नाभिक के आवेश की गणना कर सकते हैं। और बेटा ये बहुत ही मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लॉजिक है बेटा, इसके बिना आपको केमिस्ट्री में बहुत सी जगह दिक्कत आएगी। बाकी और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की मैं बात कर रहा हूँ, अब देखो तो मैं बेटा आपको थोड़ा सा, हम ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, स्लेटर रूल की बात करते हैं। स्लेटर का नियम लिख लो आप चाहो तो। वैसे यहाँ से बेटा क्वेश्चन तो कम आता है, लेकिन ये निकालने के लिए आपको प्रूव करने के लिए एक बार सीख लो थोड़ा सा। देखो स्लेटर का नियम क्या बोलता है, दो केस हम डिस्कस करेंगे। केस फर्स्ट, मैं आपको बोल रहा हूं कि जब भी आपको एन एस तथा एन पी कोष के लिए, एन पी कोष के लिए सिग्मा निकालना हो, एन पी कोष के लिए सिग्मा की गणना आपसे करने के लिए बोली जाए, आपको करना हो, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ठीक है, गणना लिख लो आप अच्छे से। तो बताओ हम किस तरीके से निकालेंगे। तो देखो बेटा यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है, पॉइंट नंबर वन या ऐसे लिख के ऐसे बताता हूँ आपको। आपको सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है, एन एस तथा एन पी कोष के इलेक्ट्रॉनों के लिए, इलेक्ट्रॉनों के लिए सिग्मा आपको लेना है बेटा 0.35 पर इलेक्ट्रॉन, ठीक है, यहाँ लिख लो आप चाहो तो पर इलेक्ट्रॉन, मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन के लिए इतनी वैल्यू बेटा, ठीक है ना, एक इलेक्ट्रॉन के लिए इतनी वैल्यू 0.35। केमिस्ट्री में थोड़ा छोटा मोटा एक्सेप्शन तो चलता है बेटा, तो एक छोटा सा एक्सेप्शन है वो आपको निकला लिखना पड़ेगा। वन एस इलेक्ट्रॉन के लिए, वन एस इलेक्ट्रॉन के लिए सिग्मा आपको 0.30 लेना है। अभी मैं आपको क्वेश्चन बता दूंगा, इस पे तो एक ही क्वेश्चन बनेगा, बस सिंपल आसान सा ना, इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं है। समझ में आ रहा है बेटा आपको? आपको नॉर्मली सिग्मा कितना लेना है, 0.35 लेना है। एक और बात कर लेते हैं, अगर आपके पास n माइनस वन उपकोष आ जाए, n माइनस वन उपकोष के लिए सिग्मा, उपकोष के लिए सिग्मा ये होगा बेटा 0.85, वही पर इलेक्ट्रॉन है, ध्यान रखना आप ना, पर इलेक्ट्रॉन की मैं बात कर रहा हूँ बेटा, ठीक है, पर इलेक्ट्रॉन। वैसे अब अगर बेटा इसके बाद और आंतरिक सेल की हम बात करें, n माइनस टू आ जाए या n माइनस थ्री आ जाए या n माइनस फोर जो भी है, इन सब के लिए सिग्मा की वैल्यू हम लेके चलेंगे वन, ठीक है, पर इलेक्ट्रॉन एक लेंगे। देखो इसको बेटा थोड़ा समझ सकते हो आप अगर समझना चाहो तो, ज्यादा मुश्किल नहीं है। देखो जैसे जैसे देखो n माइनस टू का मतलब आंतरिक कोश की बात कर रहे हैं हम, मतलब जैसे जो कोश न्यूक्लियस के सबसे पास होगा बेटा उसकी स्क्रीनिंग तो सबसे ज्यादा होगी ना, इसलिए आप देख पा रहे हो यहाँ सिग्मा की वैल्यू हमने वन ले ली, मतलब जो आपका नाभिक है उसका पूरा पूरा आकर्षण है इसके ऊपर, क्योंकि वो ज्यादा पास है, और जो सबसे ज्यादा दूर है देखो उस पर आकर्षण सबसे कम हो रहा है, जीरो पॉइंट पैंतीस हम लेके चल रहे हैं। अब देखो ध्यान से, एक तो ये हो गया बेटा, चाहो तो इस पर मैं एक क्वेश्चन पहले क्वेश्चन कर लेते हैं, है ना, ताकि आपका डाउट क्लियर। देखो इस पे क्वेश्चन देखते हैं हम, हम क्या कर रहे हैं बेटा अभी एस और पी के लिए मैं आपको सिग्मा निकालना बता रहा हूँ। तो बेटा अगर सबसे पहले आपसे हाइड्रोजन के लिए बोला जाए, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, वन एस वन हो जाएगा, ठीक है। वन एस वन में देखो एक बात और ध्यान से सुनो बेटा आप, शिल्डिंग जो ये सिग्मा हम निकाल रहे हैं बेटा किसी पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन के लिए निकाला जाता है। अब देखो इसमें एक ही इलेक्ट्रॉन है बेटा, तो सिग्मा हम किसके लिए निकालेंगे बेटा, इसी के लिए तो निकालेंगे हम। यहाँ पर क्या आ रहा है वन एस वन। तो बताओ इस इलेक्ट्रॉन को कौन स्क्रीन कर रहा होगा, बताओ इसको शिल्ड कौन कर रहा होगा, इसके अंदर कोई इलेक्ट्रॉन ही नहीं, कोई रिपल करने वाला नहीं है। तो मुझे बताओ बेटा यहाँ पर इसके लिए जो सिग्मा होगा तो जीरो ही आएगा ना। देखो किसी पर, जो सिग्मा की वैल्यू होती है बेटा किसी पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन के लिए निकाली जाती है, तो उस इलेक्ट्रॉन के लिए हम सिग्मा नहीं लिखते बेटा, उससे पहले वाले इलेक्ट्रॉन के लिए रखा जाता है या उसको छोड़ के। तो देखो अब यहाँ पर अगर आपको जेड इफेक्टिव निकालने के लिए बोला जाए, क्या बोल रहा हूँ बेटा, जेड इफेक्टिव अगर आपको निकालना है यहाँ पर, ठीक है ना, तो बताओ कैसे निकालोगे, जेड माइनस सिग्मा करते हैं तो बताओ कितना आएगा, वन आएगा, क्योंकि इसका सिग्मा तो क्या है बेटा जीरो है ना। अब जैसे बेटा एक और क्वेश्चन देखो आप, ठीक है बेटा, देखो अब जैसे मैं आपसे बोल दूं बेटा हीलियम के लिए मैं बात करता हूँ, हीलियम एटॉमिक नंबर कितना है दो, बताओ यहाँ क्या लिखोगे आप, वन एस टू लिखोगे। अब मैंने आपको बोला किसी एक इलेक्ट्रॉन के लिए निकालेंगे हम, अब आप दो इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन के लिए हमें सिग्मा निकालना है, तो देखो बेटा यहाँ पर सिग्मा क्या लिखेंगे हम, वन मल्टीप्लाई जीरो पॉइंट थर्टी लिख रहा हूँ। आप बोलो सर जीरो पॉइंट थर्टी क्यों लिया, देखो अभी मैंने आपको बोला ना बेटा जब भी वन एस के अंदर इलेक्ट्रॉन आएगा उसका सिग्मा हमें जीरो पॉइंट थर्टी लेना है। वन एस के अंदर एक इलेक्ट्रॉन है, एक के लिए तो हम निकाल ही रहे हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन छोड़ के निकालना आपको हमेशा। देखो दो इलेक्ट्रॉन है ना तो एक इलेक्ट्रॉन कम कर दो आप, क्योंकि किसी एक के लिए निकाल ही रहे हैं ना बेटा, तो वो खुद अपने आप को शिल्ड थोड़ी करेगा, रिपल थोड़ी कर पाएगा। तो हमने वन लिया, बताओ इसका कितना आ गया बेटा, इसका सिग्मा जीरो पॉइंट तीस आ गया। तो इसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कितना बताओगे आप, टू माइनस जीरो पॉइंट थ्री मतलब कितना वन पॉइंट सेवन आएगा नहीं आएगा, वन पॉइंट सेवन आ जाएगा। आपने देखा होगा बेटा हाइड्रोजन इधर लेफ्ट साइड में आता है, ये सबसे उधर आता है, इसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज सबसे ज्यादा आ रहा है ना। अभी देखो धीरे धीरे आप देखते जाओ। जैसे बेटा मैं एक सिंपल क्वेश्चन देता हूँ आपको, मैंने बोला लिथियम एटॉमिक नंबर तीन है, ठीक है। वैसे मैं एक और हम एक और क्वेश्चन करते हैं, जैसे कार्बन की बात करते हैं सिक्स, फिफ्थ नंबर पर मैं एक और ले लेता हूँ फ्लोरीन, ये नाइन, ठीक है। मैं एस और पी के लिए बता रहा हूँ बेटा आपको सिग्मा निकालना। देखो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, one S two two S one ऐसा बनेगा। बताओ इसका सिग्मा निकालो बेटा, हम इसका एक और क्वेश्चन कर लेंगे। चलो देखो सिग्मा निकालो बेटा, कैसे निकालेंगे हम, इस इलेक्ट्रॉन को छोड़ना है। अब बचे कौन से बेटा, ये दो इलेक्ट्रॉन, टू इलेक्ट्रॉन आ रहा है यहाँ पर। तो अब मुझे बताओ बेटा यहाँ पर एन एस के लिए तो हमें निकालना ही है, हमें अंदर टू इलेक्ट्रॉन है ना, ये क्या है N minus one, N minus one के लिए सिग्मा कितना है बेटा आपके पास बताओ मुझे, जीरो पॉइंट एटी फाइव। तो आप यहाँ क्या करोगे, two multiply zero point eight five करोगे, बताओ ये कितना आएगा, आठ दूनी सोलह और एक सत्तर, वन पॉइंट सेवन आ जाएगा बेटा ना। इसका आप पूरा सोल्व करोगे वन पॉइंट सेवन आ जाएगा। अब आप यहाँ से बताओ इसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज निकालो कितना आएगा, three minus one point seven मतलब टू पॉइंट थ्री के आसपास आएगा बेटा। आप अच्छे से इसको कैलकुलेट करोगे आ जाएगा टू पॉइंट थ्री आएगा, ये सही लिखा बेटा मैंने, हाँ वन पॉइंट थ्री आएगा ना बेटा, कितना आ जाएगा वन पॉइंट थ्री, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अब अगर मैं आपसे चलो एक और एस ब्लॉक का एक और क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि दिक्कत नहीं आएगी आपको। हालांकि आप कर सकते हो अगर लिथियम के बाद हमें किसका करना हो, सेकंड क्या आता है बेटा इसके बाद सोडियम का देख लो आप एक बार, सोडियम की जगह मैं चलो सोडियम देख लो कोई दिक्कत, इलेवन है, ठीक है। इसका निकालो आप one S two two S two और यहाँ पे क्या आएगा टू पी सिक्स, यहाँ पे क्या जाएगा थ्री एस वन, ऐसा बनेगा। छः चार दस और ग्यारह हो गया। बताओ इसका सिग्मा बताओ बेटा, ये तो एन एस है, इसके लिए हमें निकालना है एन माइनस वन, छः और दो आठ, आठ मल्टीप्लाई जीरो पॉइंट एटी फाइव करोगे प्लस एन माइनस वन कितना आएगा, ये एन माइनस टू है, ठीक है। देखो आप इस बात को समझो बेटा, ये है एन सेल, इससे एक कम को हम क्या बोलेंगे एन माइनस वन, दो कम को क्या बोलेंगे एन माइनस टू बोलेंगे, तो आप समझ पा रहे हो ना। तो एन माइनस टू के लिए सिग्मा की वैल्यू वन बताया आपको बेटा, इसको सोल्व करो आप, देखो ये थोड़ा सा सोल्व करना पड़ेगा आपको, आठ पंजे चालीस और ये हो गया आपका चौंसठ, सिक्सटी एट हो गया ना। एग्जैक्ट आप देख लेना बेटा, ये सिक्स पॉइंट एट आ रहा होगा, सिक्स पॉइंट एट में आप दो ऐड करोगे तो बताओ ये कितना होगा, छः और दो एट पॉइंट एट आ रहा होगा, ठीक है। तो अब इसका जेड निकालो बेटा आप, जेड कितना आएगा बेटा बताओ मुझे, कितना एटॉमिक नंबर आठ माइनस एट पॉइंट एट कितना आ रहा होगा बेटा, ये आ जाएगा आपके पास टू और ये ये टू पॉइंट टू के आसपास आ रहा है, निकाल सकते हो आप ऐसे। तो ये एस ब्लॉक के मैंने दो तत्वों के लिए बताया बेटा आपको, ठीक है।